पहलवान और Tenali Rama. विजयनगर में सिक्का नाम का विदेशी पहलवान आया हुआ था। उसने विजयनगर के पहलवानों को चुनौती दी, हिम्मत है तो सिक्का पहलवान से दो दो हाथ करो, जीते तो सिक्का से उम्र भर की गुलामी कराओ, हारो तो सिक्का के गुलाम बन जाओ। सिक्का पहलवान का ढील ढोल और मजबूत पट्टे देखकर विजयनगर का कोई पहलवान आगे आने की हिम्मत नहीं करता था। ये बात सम्राट कृष्णदेव राय के कानों में पड़ी तो वो परेशान हो उठे। तुरंत सेनापति को बुलाकर कहा, क्या हमारे राज्य में कोई ऐसा पहलवान नहीं जो सिक्का का घमंड तोड़ सके? क्या राज्य की व्यायामशालाओं पर हम लाखों रुपए बेकार खर्च कर रहे हैं? सेनापति क्या उत्तर देता? वो सिक्का पहलवान की शक्ति को देख चुका था। सिक्का पक्की से पक्की ईंट को दोनों हाथों से पकड़कर गाजर मूली की तरह तोड़ डालता था। एक मुक्के से पत्थर को चूर चूर कर देता था। उसके कंधे की टक्कर खा मजबूत से मजबूत दीवार गिर जाती थी। सेनापति को चुप देखकर राजा और भी परेशान हो उठे। राज्य की प्रतिष्ठा का प्रश्न था। उन्होंने प्रमुख दरबारियों को बुलाकर मंत्रणा की। कोई परिणाम न निकलते देख राजा हताश होकर बोले, फिर क्या करें? क्या हम हार मान ले? सिक्का को दरबार में बुलाकर उसको सम्मानपूर्वक विदा करें। सारे दरबारी सिर झुकाए बैठे थे कि अचानक Tenali Rama बोला, ऐसा नहीं होगा अन्नदाता। राजा ने आशा भरी नजरों से Tenali Rama को देखकर पूछा, कौन लड़ेगा सिक्का से? मैं, Tenali Rama बोला। तो सारे दरबारियों के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। पुरोहित बोला, तुम लड़ोगे? तुम्हारी वो चटनी बना देगा। सम्राट भी कहने लगे, हां Tenali Rama, ये मजाक की बात नहीं। कहां वो, कहां तुम, डेढ़ पसली के बूढ़े आदमी। कुछ दूसरा उपाय सोचो ताकि इज्जत बच जाए। और कोई उपाय नहीं अन्नदाता। कम से कम दुनिया ये तो नहीं कहेगी कि सिक्का पहलवान की ललकार सुनकर विजयनगर के सारे पहलवान दड़बों में बंद हो गए। राजा ने कुछ सोचकर Tenali Rama को लड़ने की आज्ञा दे दी। सारे दरबारी मन ही मन प्रसन्न हो उठे कि अब Tenali Rama से छुटकारा मिल जाएगा। अगले दिन सारे विजयनगर में समाचार फैल गया कि Tenali Rama सिक्का पहलवान से लड़ेगा। सुनकर सिक्का पहलवान खूब हंसा और उसने घोषणा की, उस मच्छर से लड़ने के लिए मुझे अखाड़ा नहीं चाहिए। मैं अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त उसे यहीं मसल दूंगा। Tenali Rama से सहानुभूति रखने वाले नागरिक इस कुश्ती को न लड़ने की सलाह देने Tenali Rama के घर गए, किंतु वो घर नहीं मिला। तीसरे चौथे दिन भी वो घर नहीं मिला। पांचवें दिन विजयनगर में अफवाह फैली कि Tenali Rama कृष्णा नदी के किनारे बने भैरव मंदिर में साधना कर रहा है।
सिक्का ने सुना तो वो संदेह में पड़ गया। वो जानता था कि भैरव अथाह शक्ति का देवता है। वेश बदलकर वो Tenali Rama की साधना देखने मंदिर गया तो ये देखकर चकित रह गया कि साक्षात भैरव Tenali Rama को गोद में उठाए कोई जड़ी खिला रहे थे और कह रहे थे, इसे खा जा बेटे, इसे खाते ही तेरे शरीर में ऐसी विद्युत शक्ति उत्पन्न हो जाएगी कि जो तुझे छुएगा झटका खाकर सौ गज दूर जा गिरेगा। सिक्का पहलवान ये सब देखकर डर के मारे विजयनगर छोड़कर अपने देश भाग गया। निश्चित समय पर सिक्का पहलवान Tenali Rama से लड़ने नहीं आया। बुलाने गए सैनिकों ने समाचार दिया तो सम्राट हैरत से Tenali Rama की ओर देखने लगे। Tenali Rama ने सारी बात बताकर कहा, अपने से अधिक शक्तिशाली को पछाड़ने के लिए शक्ति की नहीं, अन्नदाता अक्ल की जरूरत होती है। उस दिन Tenali Rama ने सम्राट कृष्णदेव राय के साथ बैठकर भोजन किया।